नमस्कार दोस्तों, इससे पहले वीडियो में हमने चर्चा की थी कौटिल्य के सप्तांग सिद्धांत के बारे में। आज उसी कड़ी को हम आगे बढ़ाते हैं और चर्चा करते हैं राजा के बारे में। दोस्तों, राजा तो अनेकों हुए, एक राजा राम थे और एक राजा रावण थे। कौटिल्य राजतंत्र के समर्थक तो अवश्य थे, परंतु निरंकुश एवं स्वेच्छाधारी राजाओं के नहीं। कौटिल्य ने महापद्मनंद का समूल विनाश करने का संकल्प उनकी स्वेच्छाचारिता तथा अवपीड़न से प्रजा की मुक्ति के लिए लिया था। सैद्धांतिक रूप में कौटिल्य हमेशा राजतंत्र के ही समर्थक रहे थे, इसीलिए उन्होंने नंद वंश का विनाश करके उसके स्थान पर चंद्रगुप्त मौर्य के नेतृत्व में मौर्य वंश की स्थापना करने में सहायता की। कौटिल्य की राजत्व की धारणा के संबंध में यह हमें याद रखना चाहिए कि वे राजा के देवी अधिकारों के समर्थक नहीं थे। राजतंत्र के समर्थक होने के बावजूद लोक कल्याण की भावना उनके अंतर मन में विद्यमान थी, जिनके कारण कौटिल्य राजा को सर्वशक्तिमान बताते हुए नैतिक मर्यादाओं से बांधे रखते थे। कौटिल्य ने राजत्व तथा राजा के पद की गरिमा तथा प्रजा हित के बीच संतुलित बैलेंस बनाने का प्रयास किया। कौटिल्य के अनुसार राजा में इंद्र तथा यम का सुंदर मिश्रण होना चाहिए, जिससे वह योग्य व्यक्ति को पुरस्कृत तथा अनाचारियों को दंडित कर सके। राजा का राज्य में सर्वोच्च स्थिति तभी तक है जब तक वह राज्य धर्म का पालन करता है। दुराचारी, निरंकुश, दुर्व्यसनी तथा कर्तव्य मुख राजा को कौटिल्य शासन करने का अधिकार नहीं देते हैं। कौटिल्य के अनुसार ऐसे राजा को राज्य सत्ता में वंचित करके उनका स्थान प्रजा को ले लेना चाहिए। दोस्तों, ये तो राजा के कुछ गुण थे। अब दोस्तों, ये तो कौटिल्य के अनुसार एक राजा कैसा होना चाहिए ये बताया गया है। अब अगले भाग में हम चर्चा करेंगे कि कौटिल्य के अनुसार राजा में ऐसे कौन-कौन से गुण होने चाहिए। दोस्तों, अगर हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ऐसे ही कहानियों के रूप में राजनीति शास्त्र को हम पूरा करेंगे। धन्यवाद।